नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस चैनल पर। और जैसा कि हम percentage पढ़ रहे थे, दो तीन टाइप हम लगभग कर चुके हैं कंप्लीट पिछले तीन वीडियोस में, और कुछ बेसिक चीज़ें भी हम समझ चुके हैं। तो चलिए हम वीडियो को कंटिन्यू करते हुए आगे और भी कुछ चीज़ें समझने की कोशिश करते हैं। अब दोस्तों अगर मैं आप सभी से पूछूं कि आप बताइए फिफ्टी परसेंट इसकी फ्रैक्शन क्या होगी, तो आप सभी तुरंत कह देंगे कि वन अपॉइंट टू, क्योंकि सिंपल सा है, फिफ्टी परसेंट मतलब आधा, यानी कि वन अपॉइंट टू, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। मान लीजिए मैं आपसे पूछूं कि सेवेंटी फाइव परसेंट इसकी फ्रैक्शन बताइए, तो आप कह देंगे थ्री अपॉइंट फोर। कैसे कैसे निकाला थ्री अपॉइंट फोर? तो सेवेंटी फाइव अपॉन में हंड्रेड कर दीजिए, तब भी आपको पता चल जाएगा थ्री अपॉइंट फोर आएगा। इसी प्रकार अगर मैं आपसे पूछूं कि आप हंड्रेड परसेंट की फ्रैक्शन बताइए, हंड्रेड परसेंट की फ्रैक्शन बताइए, तो हंड्रेड परसेंट की फ्रैक्शन अगर आपको निकालनी है तो हंड्रेड डिवाइडेड बाय हंड्रेड कर दीजिए, सॉल्व करेंगे तो आएगा वन। यानी कि हंड्रेड परसेंट की अगर मैं आपसे फ्रैक्शन पूछूं तो वो होगी वन। इसी प्रकार अगर मैं आपसे टू हंड्रेड परसेंट की पूछ लूँ फ्रैक्शन बताइए, टू हंड्रेड परसेंट की फ्रैक्शन क्या होती है, तो हंड्रेड परसेंट की वन होती है तो टू हंड्रेड परसेंट की टू हो जाएगी। फाइव हंड्रेड परसेंट की फ्रैक्शन अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि फाइव हंड्रेड परसेंट की फ्रैक्शन बताइए तो फाइव हो जाएगी। थाउजेंड की अगर मैं आपसे फ्रैक्शन पूछ लूँ, थाउजेंड परसेंट इसकी मैं आपसे अगर फ्रैक्शन पूछ लूँ तो क्या होगी, तो आप कहेंगे थाउजेंड परसेंट की फ्रैक्शन क्या होगी, दस, क्योंकि थाउजेंड डिवाइडेड बाई हंड्रेड हो जाएगा तो दस आएगी। तो कहने का मतलब ये है कि हंड्रेड परसेंट के आगे भी अगर कोई वैल्यू है तो उसको भी हम परसेंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। चलिए आगे हम और इसी पर वर्क करते हैं। अभी तक हमने बेसिक चीज़ें समझ ली थी, हम कैसे फ्रैक्शन को percentage में कन्वर्ट करते हैं, ये हम जान चुके थे। जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई मान लीजिए टू अपॉन थ्री है, तो इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना, percentage में कन्वर्ट करना बहुत आसान है। अगर आपको वन अपॉन थ्री की वैल्यू याद है, जो कि हमने टेबल पढ़ा था, thirty three is to one upon three percent, तो इसका डबल करना है बस हमको, तो हो जाएगा sixty six is to two by three percent. ये हमने बेसिक चीज़ पढ़ी थी। लेकिन दिक्कत तब हो जाती है जब मान लीजिए मैं आपको कोई सिंपल फ्रैक्शन ना दे के कोई मिक्स्ड फ्रैक्शन दे दूँ। सपोज़ मैं आपको दे दूँ two is to one by three, ये फ्रैक्शन है और मैं आपसे बोलूँ इसकी परसेंट बताइए, तो ये थोड़ा सा यहाँ पे कॉम्प्लेक्स हो जाता है। तो अभी हम इन्हीं चीज़ों को समझेंगे कैसे हम मिक्स्ड फ्रैक्शन को भी परसेंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उसकी शुरुआत करने से पहले हमें बेसिक पता होना चाहिए कि भाई मिक्स्ड फ्रैक्शन जो होता है वो क्या होता है।
तो अभी हम जानेंगे थोड़ा सा मिक्स्ड फ्रैक्शन के बारे में, ठीक है। मिक्स्ड फ्रैक्शन को हम एक बार अच्छे से समझ लेते हैं। तो अगर हम एक बार मिक्स्ड फ्रैक्शन को समझ लेंगे तो हमें हमारी काफ़ी चीज़ें आसान हो जाएंगी। अच्छा, मिक्स्ड फ्रैक्शन अगर मैं आपसे पूछूं क्या होता है, तो बेसिक से स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए मैंने कोई फ्रैक्शन लिखी फोर अपॉन में नाइन, तो फोर अपॉन में नाइन ये फ्रैक्शन बिल्कुल सही फॉर्मेट में है, इसमें कोई गड़बड़ नहीं है। क्यों क्यों सही फॉर्मेट में है? क्योंकि आप देखेंगे कि जो ऊपर वाली वैल्यू है जिसको कि हम न्यूमरेटर कहते हैं ये छोटी है, और जो नीचे वाली वैल्यू है जिसको कि हम डिनोमिनेटर कहते हैं ये बड़ी है। तो नॉर्मली जो फ्रैक्शन जब हम लिखते हैं तो हम ऊपर वाली वैल्यू को छोटी और नीचे वाली वैल्यू को बड़ी लिखते हैं। लेकिन कई बार फ्रैक्शन मान लीजिए कुछ इस टाइप की आ जाए, सेवन अपॉन में थ्री, तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर जो ये न्यूमरेटर है ये ये बड़ी है और जो डेनोमिनेटर है वो छोटी है। तो ऐसी सिचुएशन में हमें इस फ्रैक्शन को एक सही फॉर्मेट में लाना होता है और उसके लिए हम इस फ्रैक्शन को चेंज करते हैं मिक्स फ्रैक्शन में। तो मिक्स फ्रैक्शन चेंज करने का तरीका मैं ऑलरेडी आपको प्रीवियस वीडियोस में बता चुका हूँ, हालांकि मैं इतना डिटेल में नहीं, लेकिन मैं शॉर्ट में आपको समझा देता हूँ कि कैसे हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके लिए आप सेवन को अंदर थ्री को बाहर डिवाइड कर दीजिए, थ्री टू जा सिक्स माइनस करने पे आएगा वन। तो जो क्वोशेंट होता है ये वैल्यू बीच में आती है, जो रिमाइंडर होता है ये ऊपर आती है, और जो डिवाइज़र यानी कि थ्री ये नीचे आ जाएगा। यानी कि सेवन अपॉन थ्री को जब हम मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो क्या आएगा, two is to one by three. तो ये तो बेसिक आप समझिए कि मिक्स्ड फ्रैक्शन का कंसेप्ट क्या होता है। मिक्स्ड फ्रैक्शन में जब हम कन्वर्ट करते हैं तो कोई जो वैल्यू यहाँ पर होती है, ये बीच में जो ये वैल्यू होती है ये हमेशा कंप्लीट को शो करती है, यानी कि ये कंप्लीट कोई दो चीज़ है, और ये वाली जो वैल्यू होती है ये फ्रैक्शन को शो करती है, यानी कि ये वन अपॉन थ्री है। सपोज़ मैं एक और एक कोई एग्जांपल ले लेता हूँ, मान लीजिए five five is to two by three, मान लीजिए five is to two by three chocolate है। तो five is to two by three chocolate होने का मतलब ये है कि मेरे पास फाइव तो कंप्लीट चॉकलेट होंगी, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच तो चॉकलेट मेरे पास पूरी की पूरी कंप्लीट होंगी। और टू बाई थ्री का मतलब ये है कि मेरे पास कोई छठी चॉकलेट का टू बाई थ्री यानी कि इतना हिस्सा, ये टू बाई थ्री, ये इतना हिस्सा सिर्फ होगा। तो कहने का मतलब मैं आपको बस ये समझाना चाहता हूँ कि जब भी हम मिक्स फ्रैक्शन में किसी को चेंज करते हैं तो जो ये यहाँ वाली वैल्यू होती है ये हमेशा कंप्लीट नंबर को शो करती है, और जो वैल्यू यहाँ पर होती है ये हमेशा फ्रैक्शन को शो करती है। तो यहाँ से आपको इस चीज़ को समझने में कोई डाउट नहीं होना चाहिए। आइए हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं इन्हीं चीज़ों पर। तो जहाँ अब तक जो हम जान चुके हैं कि हम कैसे मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करते हैं अगर कोई फ्रैक्शन इम्प्रॉपर में होता है। Improper in the sense numerator बड़ा हो जाए और डेनोमिनेटर छोटा हो जाए। तो आगे हम आप जानते हैं कि हमें इस जो मिक्स्ड फ्रैक्शन है इसको percentage में कैसे चेंज करना है। तो चलिए हम कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर मैं एग्जाम्पल लेता हूँ one is to three upon में फाइव। हम कोई ज़्यादा बड़ी वैल्यू अभी नहीं लेंगे स्टार्टिंग में क्योंकि अभी हम सीख रहे हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो ये वाली वैल्यू होती है ये हमेशा कंप्लीट होती है, यानी कि वन कंप्लीट को शो करता है। तो वन होने का मतलब अगर मैं इसकी आपसे पूछ लूँ कि भाई percentage बताइए तो आप कहेंगे हंड्रेड परसेंट, क्योंकि ये तो कंप्लीट नंबर शो कर रहा है। अभी हमने पढ़ा था कि वन की percentage हंड्रेड परसेंट, टू की टू हंड्रेड, थ्री की थ्री हंड्रेड, फोर की फोर हंड्रेड, इस टाइप से हमने अभी पढ़ा। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि थ्री बाय फाइव की अगर आप मुझे percentage बताइए तो आप कहेंगे कि सर वन अपॉन फाइव की फ्रैक्शन percentage हमें पता है, हमने टेबल में भी पढ़ा, मैंने बताया था आपको टेबल प्रीवियस वीडियो में टेबल भी दिखाई थी। तो वन अपॉन फाइव की जब हम percentage पता करें तो ये हो जाती है ट्वेंटी परसेंट। तो थ्री बाई फाइव की क्या हो जाएगी, तीन गुना, यानी कि साठ परसेंट। नो डाउट, इस चीज़ को समझने में कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। यानी कि अगर मैं आपको यहाँ से समझाऊं तो वन इसकी percentage हंड्रेड परसेंट और two by two sorry three by five, three by five की जो percentage है वो हो जाएगी सिक्सटी परसेंट। तो इस तरीके से जब हम जोड़ेंगे तो हंड्रेड और सिक्सटी कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड सिक्सटी परसेंट। तो इस तरीके से आपने चीज़ों को समझा। आइए हम एक एग्जाम्पल और लेते हैं और जो हम समझ रहे हैं उसकी समझ हमारी और अच्छी हो जाएगी, जो चीज़ें हम पढ़ रहे हैं उसकी समझ हमारी और अच्छी हो जाएगी। मान लीजिए मैं कोई दूसरा मिक्स फ्रैक्शन ले लेता हूँ, three is to one by six ले लेता हूँ, ठीक है, three is to one by six ले लेता हूँ। मुझे इसकी क्या करनी है, इसकी percentage पता लगानी है। तो जैसे कि मैंने कहा ये नंबर कंप्लीट होता है, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि इसकी percentage बताइए तो आप तो कह देंगे थ्री हंड्रेड परसेंट हो जाता है ये, क्योंकि थ्री है तो थ्री हंड्रेड परसेंट। और ये वन अपॉन फाइव है, इसकी अगर मैं आप सॉरी वन अपॉन सिक्स है, इसकी अगर मैं आपसे पूछूं कि percentage बताइए तो अगर आपको याद हो टेबल तो इसकी इसकी percentage हो जाती है सोलह सही दो बटे तीन परसेंट, नो डाउट। तो इसकी वैल्यू हो गई थ्री हंड्रेड परसेंट, इसकी हो गई सोलह सही दो परसेंट, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। तो बस आप अब इन दोनों को ऐड कर दीजिए तो ये हो जाएगा तीन सौ सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि हम कैसे मिक्स्ड फ्रैक्शन को percentage में कन्वर्ट करते हैं। चलिए अब हम कुछ क्वेश्चंस इसी पर बेस्ड देख लेते हैं।
ये पहला क्वेश्चन है जो आज हम करने वाले हैं और हम बेसिक चीज़ों को समझेंगे, इतना ज़्यादा हमें डिटेल में नहीं जाना है, हमें कोशिश करना है कि हम एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को समझें। तो आज की वीडियो का ये पहला टाइप है जो हम समझने जा रहे हैं। क्वेश्चन को हम पहले अच्छे से समझ लेते हैं, फिर हम आगे इसका करने का जो ट्रिक है वो जानेंगे। क्वेश्चन है कि if 80% of A is equal to 50% of B and B is equal to X percent of A, then find the value of X. Hindi में समझा देता हूँ मैं इस क्वेश्चन को एक बार फिर से। यदि ए का 80% बराबर है बी के 50% के और बी का एक्स परसेंट, सॉरी बी जो बराबर है वो ए के एक्स परसेंट के बराबर है, तो बताइए एक्स की वैल्यू क्या है। स्टार्टिंग में क्वेश्चन देखने में थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है, लेकिन जब हम एक अप्रोच बना लेंगे क्वेश्चन को करने की तो क्वेश्चन बहुत ईजी हो जाएगा। जैसे कि 80% ऑफ ए, 80% ऑफ का मतलब multiply is equal to 50% of B, यही तो स्टेटमेंट है। तो अगर आप इसको थोड़ा डिटेल में करेंगे कि भाई अस्सी बटे सौ कर दो, फिर पचास बटे पचास परसेंट है तो यहाँ पे पचास बटे सौ कर दो, तो ये थोड़ा सा लॉन्ग मेथड हो जाता है। अगर आपको, अगर आपको ये पता है कि अस्सी परसेंट की फ्रैक्शन क्या होती है तो बहुत ईजी हो जाएगा। नहीं पता है तो हम जानने की कोशिश करते हैं। जैसे कि हमें सभी को पता होगा बीस परसेंट, बीस परसेंट की फ्रैक्शन क्या हो जाती है, एक बटे पाँच। तो अस्सी परसेंट क्योंकि चार गुना हुआ है तो ये हो जाएगा चार बटे पाँच, नो डाउट। तो यहाँ से हम ये समझ लेते हैं कि जो अस्सी परसेंट है इसकी फ्रैक्शन क्या हो जाती है, सॉरी ये क्या फिफ्टी परसेंट ऑफ बी था ये। तो यहाँ से हम देखें तो अस्सी परसेंट की फ्रैक्शन क्या हो जाएगी, चार बटे पाँच। इसको हम लिख लेते हैं चार बटे पाँच ऑफ ए। फिफ्टी परसेंट की फ्रैक्शन तो आप सभी को पता होगी वन अपॉन टू बी। आगे हम सॉल्व करते हैं। अब यहाँ से जब हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा फोर ए अपॉन में five is equal to B by two. आगे अब जब हम सॉल्व करेंगे तो टू चला जाएगा वहाँ, तो हो जाएगा eight A is equal to five B. और यहाँ से जब हम सॉल्व कर रहे होंगे तो फाइव ए बाई बी की वैल्यू क्या आ जाएगी, ए बाई बी की वैल्यू क्या आ जाएगी, ए बाई बी की वैल्यू हो जाएगी फाइव बाई एट।
बहुत इजी है, बी को हम इस तरफ ले आए हैं और जब हम बी को इस तरफ लाएंगे तो बटे में बी हो जाएगा, और क्योंकि एट ए से मल्टीप्लाई हो रहा है तो हम उस तरफ ले जाएंगे तो बटे में एट हो जाएगा। या आप सिंपल देख लीजिए, इतना अगर आप नहीं समझ पा रहे कि ए के सामने जो वैल्यू है उसको वहीं रहने दीजिए और जो बी, जो वैल्यू यहाँ बी के सामने है यानी एट, उसको यहाँ नीचे ले आइए, तो ए रिप्रेजेंट करेगा पाँच को, बी रिप्रेजेंट करेगा एट को। तो कुछ इस तरीके से हमें चीज़ों को समझना है। तो यहाँ से हमने देखा कि ए की वैल्यू क्या हो गई पाँच और बी की वैल्यू क्या हो गई एट। अब अगला स्टेटमेंट ये था कि जो बी है, जो बी है वो एक्स परसेंट है किसका, ए का। ये हमने स्टेटमेंट अगली उसमें देखी, स्टेटमेंट अगली क्या थी, बी ए का एक्स परसेंट है। तो क्वेश्चन में आपको बस चीज़ें घुमा के कह दी गई हैं। अगर हम थोड़ा सा बेसिक समझने की कोशिश करें तो क्वेश्चन में ये पूछना चाह रहा है कि बी ए का कितना परसेंट है, क्योंकि एक्स परसेंट बोला तो कितना परसेंट हो गया ना एक तरीके से, क्योंकि एक्स की तो वैल्यू हमें पता ही नहीं। तो हम यहाँ से ये भी इसी क्वेश्चन को हम दूसरे तरीके से भी पढ़ सकते हैं कि बी जो है वो ए का कितना परसेंट है। तो कितना परसेंट है हमें ये निकालना है। तो एक तरीका तो आप देख लीजिए, बी की वैल्यू हम यहाँ से एट मान लें और ए की वैल्यू हम फाइव मान लें। तो बी की जगह आप रख दीजिए एट और एक्स परसेंट है तो एक्स अपॉन में हंड्रेड कर दीजिए और ए की वैल्यू आप रख दीजिए फाइव। सॉल्व करेंगे यहाँ से, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा ट्वेंटी, ट्वेंटी को वहाँ ले जाइए, मल्टीप्लाई कर दीजिए तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी वन हंड्रेड सिक्सटी परसेंट। एक तो ये तरीका है। अगर आप ऐसे ना करना चाहें तो एक दूसरा तरीका और है जो हम देख लेते हैं क्या है एक बार। देखिए कंपैरिजन का हम देखते हैं यहाँ पे बी ए का कितना परसेंट है, किसका, ए का। तो ए का पूछा यानी कि ए से कंपैरिजन हो रही है, तो आप ए को नीचे रखिए, ए कितना है पाँच, और पूछा किसका है बी, तो बी को रखिए ऊपर, तो एट बाय फाइव हो गया। अब इसकी आप इसको आप निकाल लीजिए कितना परसेंट है। दो तरीके जो अभी हमने सीखा वो देख लेते हैं। एक तो कि अगर एट बाय फाइव पूछा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्योंकि न्यूमरेटर बड़ा है डिनोमिनेटर छोटा है, आप इसको सिंपली चेंज कर लीजिए मिक्स फ्रैक्शन में फाइव वन जा फाइव, थ्री अपॉन में फाइव आ जाएगा। और जब ये one is to three upon five होगा तो जब इसकी percentage निकालेंगे तो वन की वैल्यू हंड्रेड परसेंट हो जाएगी और तीन बटे पाँच है तो इसकी वैल्यू हो जाएगी साठ परसेंट। दोनों को जोड़ दीजिए, दोनों को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ साठ परसेंट। एक तो तरीका ये हो गया, या फिर आप चाहें तो इस क्वेश्चन को सीधा यूँ कर लीजिए कि ये एट बाई फाइव है, एट बाई फाइव है ना ये, तो वन बाई फाइव की कितनी होती है percentage, percentage ट्वेंटी परसेंट, तो एट बाई फाइव यानी एट गुना हो गया, तो एट गुना इसको भी कर दीजिए, आठ दूनी सोलह, एक सौ साठ परसेंट हो जाएगा। तो इस तरीके से हमें क्वेश्चंस को करने की कोशिश करनी चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। तो ये बेसिक कंसेप्ट है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव लगा क्योंकि मैं आपको चीज़ें समझा रहा हूँ। जब आप चीज़ें समझ चुके होंगे और खुद प्रैक्टिस कर रहे होंगे क्वेश्चन की, तो फिर आपको वहाँ पे इतना कैलकुलेशन करने की ज़रूरत ही नहीं है। आपको इतना कैलकुलेशन करने की वहाँ ज़रूरत ही नहीं है। सीधा सीधा आपको सवाल पढ़ना है कि हाँ यार अस्सी परसेंट ऑफ ए, पचास परसेंट ऑफ बी, या मैं आपको थोड़ा अच्छे से और इसको और आसान तरीके से करके समझा देता हूँ तो क्या आपकी कैलकुलेशन काफ़ी हद तक कम हो जाए। हम थोड़ा सा और इस चीज़ को समझते हैं कि आपकी कैलकुलेशन हम और कैसे कम कर सकते हैं। देखिए एटी परसेंट ऑफ ए बोला है आपको, eighty percent of A and fifty percent of B, eighty percent of A and fifty percent of B, यही तो बोला है सवाल में। आप क्यों इतना डिटेल में जाएंगे कि आप पहले आप अस्सी बटे सौ करेंगे, फिर यहाँ पे पचास बटे सौ, या फ्रैक्शन ले लेंगे चार बटे पाँच या एक बटे दो। आप सीधा सीधा देखिए क्या करिए, इस परसेंट से इस परसेंट को काट दीजिए, जीरो से जीरो को काट दीजिए, तो यहाँ से ए एट ए बराबर फाइव बी हो जाएगा। आप सीधा यहाँ से ए बाई बी की वैल्यू निकाल लीजिए, बात ख़त्म। ए बाई बी बहुत ईजी है, मैंने कहा कि ए के सामने जो वैल्यू उसको वहीं रहने दीजिए और ए के साथ वाली वैल्यू उसको नीचे ले आइए। जैसे बी की वैल्यू आठ हो गई, ए की वैल्यू पाँच हो गई। अब पूछा है कि बी कितना परसेंट है ए का, तो ए पाँच नीचे आठ ऊपर, सीधा निकालिए एक सौ सौ बराबर एक सौ साठ परसेंट आ जाएगा। तो काफ़ी टाइम आपका बच सकता है अगर आप थोड़ा सा कैलकुलेशन को कम करने की कोशिश करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये सवाल आपको समझ में आएगा, आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं हम अगले सवाल की तरफ। आइए, ये है हमारा अगला क्वेश्चन। सवाल को हम अच्छे से पढ़ लेते हैं एक बार। If eight percent of X is the same as four percent of Y, then twenty percent of X is same as. सवाल को मैं हिंदी में एक बार समझा देता हूँ कि यदि एक्स का आठ प्रतिशत बराबर है वाई के चार प्रतिशत के, तो बताइए कि एक्स का बीस परसेंट बराबर होगा। चार ऑप्शन दे रखे हैं और चारों के चारों ऑप्शन वाई के फॉर्मेट में है, यानी कि दस परसेंट ऑफ वाई, सोलह परसेंट ऑफ वाई, अस्सी परसेंट ऑफ वाई या पचास परसेंट ऑफ वाई। यानी कि आपको जो भी आंसर बताना है वो वाई के रिस्पेक्ट में बताना है। तो क्वेश्चन को एक बार हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। चलिए, अब मैं ज़्यादा डिटेल में ना लेके आपको कोशिश करूँगा कि कैलकुलेशन कम से कम हो और डायरेक्ट हम अप्रोच जो हमने अपनाई है उसी अप्रोच पे हम काम करने की कोशिश करते हैं। अब देखिए, Eight percent of A, eight percent of sorry X है, सेम एज यानी कि इक्वल है किसके, फोर परसेंट ऑफ वाई के। तो यहाँ से आप क्या करिए कि परसेंट से परसेंट को काटिए, चार एकम चार, चार दूनी आठ, यानी कि two x is equal to one Y कर लीजिए या वाई भी आप सिंपली कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अब हम। तो यहाँ से अगर मैं पूछूँ कि एक्स अपॉन में वाई का रेशियो बताना है तो ये हो जाएगा वन अपॉन में टू। यहाँ तक आपको चीज़ें समझ में आई, कोई दिक्कत तो नहीं? अगर कोई दिक्कत है तो बताइए मुझे कोई कमेंट में। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब सवाल में क्या पूछा है हमें, हमने एक्स और वाई का निकाल लिया कि भाई एक्स और वाई की कितने पर यूनिट वैल्यू है। तो अगर एक्स की एक यूनिट वैल्यू है तो वाई की दो यूनिट वैल्यू है। अब पूछा है कि twenty percent of X is same as, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि एक्स का ट्वेंटी परसेंट कितना होगा। तो अगर आपको सॉरी अगर आपको ट्वेंटी परसेंट की फ्रैक्शन पता हो, ट्वेंटी परसेंट की फ्रैक्शन पता हो तो कितनी हो जाती है, एक बटे पाँच। तो एक्स की वैल्यू अगर हम एक यूनिट माने तो एक का एक बटे पाँच कितना हो जाएगा, एक बटे पाँच ही रहेगा, या इसको और आगे आप सोल्व करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट टू हो जाएगा। ठीक है, तो x का अगर हम बीस परसेंट निकालें तो कितना आता है, ज़ीरो पॉइंट टू आता है। तो अगर x का ज़ीरो पॉइंट टू आता है तो पूछ रहा है कि भाई ये सवाल में पूछा है कि x का ट्वेंटी परसेंट वाई के कितने परसेंट के बराबर है, यानी कि जो ये वैल्यू आई है ज़ीरो पॉइंट टू जो वैल्यू आई है x की ट्वेंटी परसेंट जो वैल्यू ज़ीरो परसेंट आई है, ये y के कितने बराबर है, यानी कि y के कितने के बराबर है। तो कंपैरिजन हम किससे कर रहे हैं, y से, तो हम y को नीचे रख देंगे और जो हमारा x आ रहा है यानी कि ज़ीरो पॉइंट टू इसको हम ऊपर रख देंगे। तो यहाँ से हमारे जो आंसर है वो निकल आएगा। आप दो नीचे रखिए क्योंकि y की वैल्यू दो है और x ज़ीरो पॉइंट टू है, इसको ऊपर रख के मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर दीजिए, सिंपल कैलकुलेशन। अब यहाँ से कैलकुलेशन कर लीजिए, आप पॉइंट हटा दिया, मल्टीप्लाई में टेन, एक जीरो से जीरो कट गया, इसको मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी, ट्वेंटी को काटा टू से तो ये आ जाएगा कितना, दस परसेंट। कहने का मतलब ये है कि x का जो ट्वेंटी परसेंट है वो y के दस परसेंट के बराबर है। तो अब हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दस परसेंट ऑफ वाई। अब हम देखने की कोशिश करते हैं कि हम अपना कैलकुलेशन कहाँ पर कम कर सकते थे। देखिए हम इतना वैल्यू ना निकाल के डायरेक्ट जो हमने यहाँ पे ये जो वैल्यू इतनी हमने निकाली है ये, ये ना करके हम x का देखिए, क्योंकि हमें एक्स का ट्वेंटी परसेंट हमें पता चल गया, वन अपॉइंट फाइव होती है ट्वेंटी परसेंट की फ्रैक्शन। फिर हमने देखा कि एक्स की वैल्यू वन है तो वन का अगर आप एक बटे पाँच निकालेंगे तो एक बटे पाँच ही आएगा, तो आप इसको एक बटे पाँच ही रहने दीजिए। हम क्या करेंगे, एक बटे पाँच करके डिवाइडेड बाय टू कर देंगे। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे एक बटे पाँच डिवाइडेड बाय टू, तो ये हो जाएगा एक बटे पाँच multiply by one upon two, ठीक है। और फिर आप इसको कर दीजिए, सॉरी इसको ऐसे नहीं करना, एक मिनट रुकिए, हम्म कहाँ गया, एक मिनट, ये रहा, ठीक है। हाँ, तो वन अपॉन फाइव, क्योंकि ये डिवाइड कर रहा है ना टू, ऐसे डिवाइड कर रहा है, तो अब हम क्या करेंगे, इसको कर देंगे इस तरीके से, टू डिवाइड है तो sign change multiply one upon two कर दीजिए। अब क्योंकि परसेंट में निकाल रहे हैं तो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर दीजिए। सॉल्व करेंगे, पाँच दूनी दस हो जाएगा, दस से इसको काट देंगे आप, दस परसेंट आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा दस परसेंट। तो इस तरीके से भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते थे। तो आपको खुद थोड़ा सा अप्रोच लगाना है, इस चीज़ को समझने की कोशिश करनी है कि हम अपनी कैलकुलेशन कहाँ पर कम कर सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन है, समझने की कोशिश करिए इसको। If fifteen percent of A plus B is equal to twenty five percent of A minus B, then what percent of B is equal to A. ये क्वेश्चन dsssb में भी आ चुका है। जो क्वेश्चन है ये dsssb में आ चुका है इससे पहले भी, और ये वही क्वेश्चन है। इसको करने का हम एक बार अप्रोच देख लेते हैं क्या होता है। देखिए सवाल में क्या रखा है कि भाई fifteen percent of A plus B is equal to twenty five percent of A minus B. ये क्या रखा है कि जो फिफ्टीन परसेंट है ए प्लस बी का वो किसके बराबर है, twenty five percent of A minus B है। तो यहाँ से हम कैलकुलेशन कर लेते हैं सिंपल, परसेंट से परसेंट कटा, पाँच से काट दिया, पाँच दिया पंद्रह, पचम पच्चीस। सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा हमारा three A plus B is equal to five A minus B. यहाँ तक उम्मीद करता हूँ आपको कोई डाउट नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं हम। अब हम यहाँ से सीधा ए प्लस बी और ए माइनस बी का रेशियो निकाल लेंगे। तो ये इसके सामने वाली वैल्यू यहीं रहने दीजिए, ये वाली वैल्यू नीचे ले आइए आप। तो ए प्लस बी अपॉन में ए माइनस बी, इसका जो रेशियो आएगा आएगा फाइव अपॉन में थ्री, यानी कि अगर ए प्लस बी फाइव है तो ए माइनस बी कितना है, तीन। अब हम यहाँ से ए और बी की वैल्यू क्या निकाल सकते हैं, तो एक तो तरीका होता है कंपोनेंट एंड डिविडेंडो, तो वो अभी आपको पता नहीं होगा तो हम उसको स्किप करेंगे। जब हम वो चैप्टर करेंगे तो हम उस मेथड को भी वहाँ सीख लेंगे, क्योंकि ये हमारा percentage का टॉपिक है।
दूसरा तरीका आप ये कर सकते हैं कि आप कोई ऐसी वैल्यू सोचिए जिसको जोड़ दें तो पाँच आ जाए और घटा दें तो तीन आ जाए। तो आप थोड़ा सोचने की कोशिश करेंगे तो पहली वैल्यू एक चार होगी, दूसरी वैल्यू एक होगी। ये सिंपल सी चीज़ सोचने की है कि अगर कोई दो ऐसी वैल्यू जिसको जोड़ने पर पाँच आए और घटाने पर तीन आए तो चार और एक है। चार और एक को जोड़ेंगे तो पाँच हो जाएगा और चार में से एक घटा देंगे तो तीन हो जाएगा, नो डाउट। तो यहाँ से आप एक बड़ी वैल्यू को ए मान लीजिए, क्योंकि ए माइनस यानी कि बड़े में से कोई छोटा माइनस हो रहा है ना, तो यहाँ से आप क्या करिए कि ए को मान लीजिए चार और बी को मान लीजिए एक, नो डाउट। यहाँ तक आप समझ पाए चीज़ों को। आइए अब हम सवाल एक बार देख लेते हैं कि सवाल में लास्ट में क्या पूछा है। सवाल में पूछा है कि then what percent of B is equal to A, यानी कि बी का कितना परसेंट, कंपैरिजन हो रही है बी से, तो बी की वैल्यू जो होगी वो नीचे आ जाएगी और ए की वैल्यू जो है वो ऊपर आ जाएगी। देखिए बी की वैल्यू कितनी है, एक है, और ए की वैल्यू कितनी है, फोर है। परसेंट में पूछे तो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर दीजिए तो सीधा आ जाएगा इसका फोर हंड्रेड परसेंट। तो उम्मीद करता हूँ ये सवाल भी आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा अप्रोच है क्वेश्चन को करने का और कुछ कैलकुलेशन को हम कैसे कम कर सकते हैं इस चीज़ को हमें समझने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ क्वेश्चंस बहुत ही ईजी हैं, सेकेंडों में होने वाले सवाल है। जब हम पूरी percentage कर चुके होंगे तो हम जब प्रैक्टिस कर रहे होंगे इस पूरे टॉपिक की, तो हम बजाय हम एक एक क्वेश्चन को समझें, हम डायरेक्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे वहाँ पर, तो हम अपनी स्पीड बनाएंगे वहाँ पर और कोशिश करेंगे कि हम कुछ ही सेकंडों में मैथ्स के ज़्यादा से ज़्यादा सवाल को हम कैसे कर सकें, इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ जो अभी हमने तीन टाइप्स पढ़े percentage में क्वेश्चंस के, वो आपको समझ में आ गए होंगे। कल हम और भी टाइप्स सीखेंगे और, और भी कुछ बेसिक्स कंसेप्ट ट्रिक्स जानने की कोशिश करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो दोस्तों तब तक के लिए नमस्कार।